नौतपा के आखरी दिन MPK कुछ जिलों में तुफानी हवा के साथ जोरदार बारिश हुई है जिससे की लोगों को भीशन गर्मी से और उम्मस से रहत मिली है आनोपपुर में आंधी तूफान के साथ जोड़दार बारिश हुई जिससे की नौतपा की भीशन गर्मी से राहत मिली जिलिक में कई घंटे जोड़दार बारिश होते रही और बारिश से तापमान में गिरावट आई तो वही सीधी की भी तस्वीरात देख लिएजें सीधी में भी मौसं का मिजास बदला और तूफानी हवा के साथ आधे घंटे तक बारिश हुई जिससे की गर्मी से राहत मिली जिलिक है और इधर सतना में भी नौतपा के आखरी दिन मौसं ने मिजास बदला शहर समेत आसपास के कई इलाकों में बादल चाय रहे और तेज हवाओ के साथ जोड़दार बारिश से लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिली है गौलर के माधव गंज में तीन बुजर्गों की जान बाल बाल बच गई दरसल साई क्रिपा अपार्टमेंट के एक फ्लाट में 82 साल के आत्मराम 85 वर्षिय बहन शिला और 104 वर्षिय मा दयावती के साथ रहते थे आत्मराम की माध दयावती चलने फिरने में असमरते हैं जबकि बहन शिला बोल सुन नहीं सकती शनिवार को तीनों अपने फ्लाट में थे इस दोरान फ्लाट की चाबी गुम हो गई जिसकी वजह से पुरा परिवार भीतर कैद हो गया आत्मराम ने कई बार दर्वाजा खटखटाया लेकिन किसी ने आवाज ही नहीं सुनी थोड़ी ही दिर बार बाल खुन गए आत्मराम भाही गिर कर बेहोश हो गए इस दोरान आत्मराम के भांजो ने उन्हें फोन किया कॉल रिसीव नहीं होने पर तुरंद मौके पर पहुँच गया और पडोसियों की मदद से तीरों को बाहर निकाला गया आएपियर में कॉलकाता नाइट्राइडर्स के लिए खेलने वाले बाई हाथ के स्टार बल्लेबास वेंकटेश अयर ने शादी कर ली है पिछले साल शुती रगुनाथन के साथ क्रिकेटर वेंकटेश अयर की सगाई हुई थी उनकी पतनी फैशन डिजाइनर है आईपियल में आल राउंडर वेंकटेश ने जम कर धमाल मचाया था वेंकटेश इंदौर के रहने वाले हैं और वो मध्य प्रदेश के लिए क्रिकेट खेलते हैं वेंकटेश अयर की शादी की फोटो सोचल मीडिया पर ट्रेंड कर रही हैं और अब बात मंडला की करेंगे जहां दो बाग शावक तस्वीरे खिचवाते नजर आए हैं तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि परेटकों को देख कर पहले एक शावक रुका और घंटों बैटकर अलग-अलग पोज देकर अपनी तस्वीर खिचवाता रहा पहले शावक को तस्वीर खिचवाता देख दूसरा शावक भी आ गया और वो भी दूसरी तरफ खड़ा होकर परेटकों को अपनी ओर आकर शित करने लगा दोनों शावक कभी पत्थरों में तो कभी मैदान पर बैठ कर घंटों तस्वीर खिचवाते रहे दो शावकों को एक साथ देख परेटक भी रोमान्चित हो उठे आपको बता दे कि ये दोनों शावक कान्हा नैश्वर पार्क की मशुहूर बागिन नीलम के हैं अनुपुर जिले के कोठी ग्राम में दिन दहाडे भालू घूमते हुए दिखा भालू देखने के बाद ग्रामिरों में दह्शत का महाल है भालू के घूमने का वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है अब तक जंगली जानवर रात के अंधिरे में ही दिखते थे लेकिन जिस प्रकार से अब दिन में भी देखे जाने लगे हैं उससे ग्रामिर्ण की चिंता बढ़ गई है